देवलापार ग्राम पंचायत अंतर्गत आने वाले गांव में अक्सर चार बजे के बाद भी पूरा बाजार व अति आवश्यक सेवा के साथ साथ सभी प्रकार की दुकान शुरू रहती थी। यह आदेश पिछले आदेश अनुसार था, परंतु अभी नए आदेश अनुसार 26 जुलाई तक के लिए फिर से लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। यह आदेश जिला अधिकारी द्वारा दिया गया है। नए आदेश अनुसार मिले जानकारी के अनुसार आज ग्राम पंचायत के सचिव देवकर कर्मचारी इन्होंने पुलिस प्रशासन को साथ में लेकर क्षेत्र का भ्रमण किया तो व्यापार शुरू दिखने पर दुकान पर जाकर बताया कि कार्रवाई में सहयोग करें। सभी दुकानदारों के पास जाकर उन्होंने बताया कि कल से अगर नियम की आदेश की धज्जियां उड़ाते नजर आएंगे तो इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। सभी दुकानदारों को नोटिस बांटकर सूचना दी कि चार बजे के बाद संपूर्ण दुकानें बंद रहनी चाहिए, ऐसा आदेश जिलाधिकारी ने दिया है। उनके आदेश की अवहेलना न होने के उद्देश्य से व्यापारी ने व आम जनता ने ग्राम पंचायत से सहयोग करने की अपील की है। पिछले कुछ दिनों से देवलापार ग्राम पंचायत अंतर्गत क्षेत्र के आने वाले शनिवार इतवार को लॉकडाउन होने के बावजूद बंद होने के व अति आवश्यक की सेवा भी चार बजे के बाद बंद रखने के आदेश होने के बावजूद भी शुरू रहते हैं, जिसमें अक्सर जिन दुकानों को अनुमति नहीं है वह दुकानें भी शुरू रहती है। ऐसा नजारा देवलापार आदिवासी बहुल क्षेत्र अंतर्गत आने वाले सभी गांव देहात में देखने को मिल रहा है। हाईवे पर ढाबे वाले भी अपनी सुविधा देते हुए दिख रहे हैं। कई बार तो यह ढाबे रात में भी शुरू रहते हैं। INBCN NEWS के लिए पौनी देवलापार से हरीश वैद्य की रिपोर्ट।